तो भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत हम भारत के संविधान और राजव्यवस्था से जुड़ी हुई विषय वस्तु का आज हम महारिवीजन करेंगे और इस महारिवीजन के अंतर्गत मैं आप सभी को बहुत कम समय अवधि में महत्वपूर्ण संविधान से जुड़े हुए अनुच्छेदों के बारे में आज पूरी की पूरी रिवीजन कराने वाला हूँ। यहाँ पे संविधान से जुड़े हुए अनुच्छेदों का रिवीजन तो हम करेंगे ही करेंगे, इसके साथ साथ जो लेटेस्ट आपके संविधान संशोधन हुए हैं उन संविधान संशोधनों का भी हम प्रयास करेंगे कि एक बार हम उनका एक कंप्लीट रिवीजन कर लें। तो संविधान संशोधनों का भी रिवीजन करने का प्रयास करेंगे और साथ ही हम एक बार जो है जितनी भी अनुसूचियां हैं उन अनुसूचियों का भी रिवीजन करने का प्रयास करेंगे। तो आज भारतीय राजव्यवस्था का एक मेगा जो है ये कह सकते हैं कि कार्यक्रम है, जिस कार्यक्रम के अंतर्गत मैं आप सभी को बहुत डिटेल में भारत के संविधान के सभी अनुच्छेदों को बहुत कम टाइम पीरियड पे, मुश्किल से आप आने वाले एक घंटे के अंदर अंदर बहुत सारे आर्टिकल्स याद कर लेंगे। यहाँ पे केवल ऐसा नहीं रहेगा, जितना आपको पढ़ने में भी बहुत टाइम लगा है और आर्टिकल से क्वेश्चन आते हैं। यदि आपको देखो पॉलिटी आती है तो आर्टिकल से क्वेश्चन आपके बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन को। भारत के सबसे पहले महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को देखेंगे एक एक करके और अनुच्छेदों के बाद जो है अनुसूचियों के बारे में देखेंगे। ठीक है, तो भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद बहुत फास्ट फास्ट कराऊंगा, इसलिए आप लोग लिखते भी जाना और याद भी करते जाना। ठीक है, बहुत तेजी से बहुत गति के साथ करेंगे। यहाँ पर हम लिस्ट बनाते हुए चलते हैं। देखिए आर्टिकल तीन सौ अड़सठ सिंपल सा है, संविधान संशोधन से मैं उल्टा लेकर के चल रहा हूं, सीधा तो लगभग लगभग आप सभी को याद ही होते हैं, उल्टा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उन्हीं को लूंगा। देखिए भारतीय संविधान में मैंने आपको बताया तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है, कहीं कहीं पे जो लिखा रहता है चार सौ पैंसठ या इससे ज्यादा, तो ये कोई संख्या नहीं है, संख्या के हिसाब से इसे मान लिया गया है, संख्या के क्रम के हिसाब से मान लिया है, क्योंकि बहुत सारे संविधान संविधान संशोधन से नए सारे आर्टिकल जुड़े हैं, लेकिन अंतिम अंतिम आर्टिकल आपका तीन सौ पंचानवे नंबर आर्टिकल ही है। दूसरा, आठ अनुसूचियां थी मूल संविधान में, अब बारह हो गई इनकी संख्या, बाईस भाग थे, अब पच्चीस भाग माने जाते हैं, लेकिन बाईसवां भाग ही अंतिम भाग है, बीच में बहुत सारे जो है भाग आपके एबीसीडी करके जुड़ गए। ठीक है, तो इस चीज में कंफ्यूज कभी नहीं होना है। भारतीय संविधान के टोटल अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पंचानवे ही है, संख्या की दृष्टि के आधार पर चार सौ पैंसठ हो गई है। तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ आपका संविधान संशोधन है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी गई इसमें। ठीक है, एक प्रोसेस दिया गया है कैसे संविधान को जो है संसद के द्वारा क्या किया जाएगा। तो संसद की संविधान की संशोधन करने की शक्ति और शक्ति के साथ साथ जो है कैसे संविधान को लेकर के यहाँ पर पूरा एक कंप्लीट कि कैसे संविधान को संशोधन किया जा सकता है, किस किस तरीके से किस किस विधि से संविधान का संशोधन होगा, इन सब के बारे में एक प्रॉपर डिस्कशन यहाँ पर है। ठीक है, तो ये आपको दिमाग में बैठाना है। क्लियर है, स्पष्ट है। एक तो आपका ये आर्टिकल हो गया। चलिए अगला चलते हैं, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ आपका तीन सौ साठ, तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ बावन। तीन सौ साठ आपका वित्तीय आपातकाल है, आज तक नहीं लगा ये आपातकाल है, ठीक है। तीन सौ छप्पन आपका जो है ये राज्यपाल राष्ट्रपति शासन है। राज्यपाल द्वारा यदि रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है तो किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लग सकता है। और तीन सौ बावन आपका क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल है। क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल। आपातकाल तीन तरीके से लगता है, एक तो युद्धरत हो जाए भारत किसी के साथ, बाह्य आक्रमण हो जाए, बाह्य आक्रमण हो जाए, और तीसरा सशस्त्र विद्रोह हो जाए। इसी आर्टिकल में पहली बार कैबिनेट शब्द का प्रयोग हुआ, मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग आर्टिकल तीन सौ बावन में ही है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। तो तीन आर्टिकल आपके ये वाले हो गए। इसके बाद आर्टिकल 350 बी है, 350 बी, 350 बी में लिखा हुआ है भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्राधिकारी की बात की गई है। भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्राधिकारी, विशेष प्राधिकारी, ठीक है, एक विशेष प्राधिकारी नियुक्त किया जाएगा किसके लिए, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए। फिर 350 ए है आपका, ये मतलब भाषाई अल्पसंख्यक, बस इतना याद कर लेना आपको। 350 ए में लिखा गया है कि प्राथमिक स्तर पे मातृभाषा में ही शिक्षा दी जाएगी। जो प्राइमरी शिक्षा होगी आपकी, प्राथमिक शिक्षा होगी, ये आपकी किसमें होगी, मातृभाषा में। इससे जुड़ी हुई बात इसमें की गई है, ठीक है, क्लियर है, स्पष्ट है कि प्राइमरी में ही आपका प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में देने का काम राज्य का होगा। तो 350 ए और बी, 350 ए प्राथमिक शिक्षा पर मातृभाषा में, ठीक है, और 350 बी आपका राष्ट्रीय जो भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्राधिकारी की बात। 344 आपका राजभाषा आयोग है। क्या है, राजभाषा आयोग, रटते जाना है साथ साथ, राजभाषा आयोग है। क्या है, राजभाषा आयोग। 343 में संघ की भाषा को लेकर के बात की गई है कि संघ की भाषा आपकी राजभाषा, देखिए हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है, राजभाषा है, काम काज की भाषा है। हिंदी को क्या किया गया, राजभाषा घोषित किया गया, और इसके लिए हिंदी आपकी राजभाषा है, प्लस इसकी जो लिपि है वो देवनागरी लिपि है। कैसी लिपि है, देवनागरी लिपि है, ठीक है, तो देवनागरी स्क्रिप्ट है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद आर्टिकल 340 है आपका। आर्टिकल 340 में प्रावधान है कि पिछड़े वर्गों की दशाओं में अन्वेषण करने के लिए एक आयोग की नियुक्ति की जाएगी। तो यहाँ पर आयोग की बात की गई है कि जो ओबीसी वर्ग है आपका, पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए जो है, इनके लिए क्या हो जाएगा, इनके लिए जो है आयोग की नियुक्ति की बात की गई है। जो पिछड़ा वर्ग है, पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग के लिए आयोग की बात की गई है। और ये आयोग कहाँ पे बनाए गए हैं, तीन आर्टिकल हैं, इन तीन आर्टिकल को क्रम से याद कर लीजिए। एक तो 338, 338 ए और 338 बी।
तीन सौ अड़तीस ए और तीन सौ अड़तीस बी। तीन सौ अड़तीस में क्या प्रावधान किया गया? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, एससी के लिए आयोग की बात की गई है। तीन सौ अड़तीस ए में एसटी के लिए आयोग की बात की गई है और तीन सौ अड़तीस बी में आपका ओबीसी के लिए एक सौ दोवां संविधान संशोधन किया गया था। इसके लिए एक सौ दोवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन, ठीक है। तो तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस है, तीन सौ अड़तीस बी, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, क्लियर स्पष्ट है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट आगे तीन सौ तैंतीस। तीन सौ तैंतीस आपका जो है ये राज्य विधानसभाओं के आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व के बारे में है, ठीक है। अब देखिए यहां पर मैं एक बार क्रम से आपको तीन आर्टिकल यहाँ पे याद करा देता हूं। तीन सौ तीस, तीन सौ इकतीस, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तैतीस, ये तीन आर्टिकल हैं आपके, ठीक है। अब इन तीन आर्टिकल के बारे में क्रम से देख लीजिए। आर्टिकल ये तीन सौ तीस और तीन सौ इकतीस लोकसभा से जुड़े हुए हैं, लोकसभा, ठीक है। तीन सौ तीस और तीन सौ इकतीस लोकसभा से जुड़े हुए हैं और तीन सौ बत्तीस और तीन सौ तैंतीस आपके विधानसभा से जुड़े हुए हैं, राज्य विधानसभा से जुड़े हुए हैं, राज्य विधानसभा से। अब तीन सौ तीस में क्या लिखा हुआ है? लोकसभा में एससी और एसटी जातियों के सीटों का आरक्षण, लोकसभा में एससी एंड एसटी और सीटों का आवंटन की बात की गई है कि सीटों का रिजर्वेशन क्या होगा। तीन सौ इकतीस एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए है, एंग्लो इंडियन कि लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के प्रतिनिधित्व किया जाएगा, राष्ट्रपति मनोनयन करेंगे। तीन सौ तैंतीस में विधानसभा जो आपकी है, विधानसभा में एसटी एसटी के लिए बात की गई, एससी और एसटी के लिए। विधानसभा में, विधानसभा में आपका एससी एंड एसटी के बारे में बात की गई है आपकी, ठीक है। और तीन सौ तैंतीस में आपकी जो है विधानसभा में एंग्लो इंडियंस की बात की गई है, विधानसभा में एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन की बात की गई है। ये है टोटल आपका प्रावधान, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तीन सौ तीस, तीन सौ इकतीस में लोकसभा में एससी एसटी और सीटों का आवंटन और तीन सौ इकतीस एंग्लो इंडियन, तीन सौ बत्तीस में विधानसभा में एससी एसटी और विधानसभा में एंग्लो इंडियन, ठीक है। ये आपका जो है प्रावधान किए गए हैं। क्लियर है सभी को? सभी को क्लियर है ये? हाँ चलिए एक मिनट, एक मिनट, मैं आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर देता हूँ। वॉइस का इशू है ना, अब नहीं होगा, एक मिनट।
अब बताओ, अब आ रही है बढ़िया अच्छी आवाज, कितनी प्यारी आवाज आ रही है, ठीक है। चलो, तो ये आपका हो गया 330 आपका लोकसभा और 331 लोकसभा, 330 एससी एसटी सीटों का आवंटन, 331 एंग्लो इंडियन। देखो 331 और 333 जो आपके हैं एंग्लो इंडियन वाला, यहां पे देखिए लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन का प्रावधान था और विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन का राज्यपाल के द्वारा मनोनयन किया जाएगा। 104वां संविधान संशोधन करके इसको खत्म कर दिया गया है। 104वां संविधान का संशोधन करके अब एंग्लो इंडियन के चुनाव को लेकर के इसको खत्म कर दिया गया है। क्लियर रखिएगा इसको, बहुत सिंपल सा माजरा है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 326, 326 आपको पता है वयस्क मताधिकार है आपका, वयस्क मताधिकार है कि नहीं है? वयस्क मताधिकार, यदि आप 18 साल से ऊपर हो गए हैं तो आपका मतदाता निर्वाचन कार्ड बन जाएगा और आप जाइए चुनाव में, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में पार्टिसिपेट करिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। 326 के बाद 324 भी है आपका। 324 आपका इलेक्शन कमीशन के बारे में बात है, निर्वाचन आयोग के बारे में बात है, निर्वाचन आयोग के बारे में चर्चा है 324 में। बीच बीच के देखो मैं गपा गप खाए जा रहा हूं, जितने भी आर्टिकल है वो इसलिए खाए जा रहा हूं, उनकी कोई जरूरत नहीं है, ज्यादा पूछे जाने वाले आर्टिकलों के बारे में ही चर्चा दे रहा हूं आपको, ठीक है। तो निर्वाचन आयोग के बारे में अभी लेटेस्ट आपको एक अपडेट दे देता हूं, शायद एक क्वेश्चन पूछ ले। देखिए निर्वाचन आयुक्त जो है तीन सदस्यीय निकाय है आपका, एक तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं और दो निर्वाचन आयुक्त हैं। एक आपके मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, निर्वाचन आयुक्त, और दो आपके निर्वाचन आयुक्त होते हैं, निर्वाचन आयुक्त, ठीक है, आपके दो होते हैं। अभी तक क्या था, जो कैबिनेट थी आपकी, प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली जो कैबिनेट थी, कैबिनेट की अध्यक्षता में क्या होता था कि राष्ट्रपति को रिकमेंडन, रिकमेंड कर देती थी ये कैबिनेट और इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति हो जाती थी। सुप्रीम कोर्ट ने मामला बदल दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं भैया, इसके लिए एक समिति होगी। अब समिति बनेगी, समिति में तीन सदस्य होंगे, तीन मेंबर होंगे, तीन मेंबर मिलकर के जो है सर्च करेंगे। कौन होंगे? पीएम होंगे एक मेंबर, एक होंगे विपक्ष का नेता, विपक्ष का नेता, और तीसरे हम खुद रहेंगे, तीसरे आपके सीजेआई रहेंगे, न्यायपालिका। ये तीनों मिलकर के चुनेंगे किसको? निर्वाचन आयुक्त को, निर्वाचन आयुक्त को। और राष्ट्रपति को बोल देंगे भैया लो इसको चुन लो। राष्ट्रपति को रिकमेंड करने के लिए एक उच्च स्तरीय समिति बनाने की बात की गई है। तो अभी थोड़ा सा ये एक चेंज है, शायद इससे क्वेश्चन कुछ पूछे 324 से, ठीक है। तो निर्वाचन आयुक्त आपका आर्टिकल 324 में है। क्लियर है ना भाई सभी को?
हाँ मैंने बताया भाई, मैं तो बता ही रहा हूं आपको, अभी इसमें दोबारा बता दिया, एक बार फिर से रट लो। इसके बाद चलते हैं आगे 315। देखो 315 आपका यूपीएससी है और स्टेट पीएससी है हमारा, यूपीएससी एंड स्टेट पीएससी, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, यूपीएससी और एसपीएससी है आपका 315। 315 के बाद 312 आपका अखिल भारतीय सेवाएं हैं, अखिल भारतीय सेवाएं, सेवाएं अभी तीन सेवाएं हैं आपकी, ias, आईपीएस और आईएफओएस, ठीक है, Indian administrative services, Indian police services और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज, ठीक है, 312। इसके बाद चलते हैं 300 ए में आ जाते हैं। 300 ए आपका संपत्ति के अधिकार से जुड़ा हुआ है। संपत्ति, आपको आपकी संपत्ति से बिना कानून के नहीं अलग किया जा सकता है। पहले फंडामेंटल राइट होता था, लेकिन 44वां संविधान संशोधन करके इसको एक सामान्य जो है एक राइट बना दिया गया है और विधि के प्राधिकार के बिना आपकी, आपको संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता है। क्लियर है, स्पष्ट है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद चलते हैं 280 में। 280 में फाइनेंस कमीशन है, वित्त आयोग है। वित्त आयोग, वित्त आयोग का काम क्या है भैया? वित्त आयोग हर पांच साल में राष्ट्रपति द्वारा गठित किया जाता है। काम क्या होता है? संघ, केंद्र और राज्य के बीच में विभाजन करना, किसका? पैसे का, केंद्र वर्सेस राज्य। इन दोनों के अजय कुमार माथुर थे, इससे पहले का जो वित्त आयोग था ए के माथुर उसके अध्यक्ष थे, पंद्रहवें वित्त आयोग के, ठीक है। अब ये ध्यान रखना है, ठीक है, राजस्व का आवंटन करता है आपका, ठीक है। इसके बाद चलते हैं दो सौ सड़सठ, दो सौ छाछठ और दो सौ सड़सठ है, दो आपको याद करना है। दो सौ छाछठ है भारत की संचित निधि, ठीक है। दो सौ छाछठ में भारत की संचित निधि के बारे में बात की गई है कि भारत की एक संचित निधि होगी, संचित निधि पे ही सारा पैसा होगा, ठीक है, जितना भी राजस्व रेवेन्यू होगा सब यहीं पर होगा। और दो सौ सड़सठ में भारत की आकस्मिक निधि के बारे में बात की गई है। आकस्मिक निधि, आकस्मिक निधि, ये दो फंड है आपके, पहला फंड है संचित निधि, दूसरा है आपका आकस्मिक निधि, ठीक है। ये भी दो, दो निधियां हैं आपकी, ठीक है। और एक लोक लेखा निधि भी आपकी है, दो सौ छाछठ में ही लोक लेखा निधि भी है, लोक लेखा निधि पब्लिक अकाउंट कमिट, ठीक है, लोक लेखा निधि पब्लिक अकाउंट फंड, ठीक है। तो आपका ये संचित निधि, लोक लेखा निधि और दो सौ सड़सठ में याद करते जाओ, बिल्कुल रटते जाओ, इनसे क्वेश्चन आएंगे और रट जाना चाहिए हमेशा के लिए। पॉलिटी का बहुत बड़ा काम है, करके दे रहा हूं आप लोगों को, बहुत बड़ा काम करके दे रहा हूं, रट जाओ इसको। इसके बाद चलते हैं दो सौ तिरसठ।
देखो दो जो आपका है ना, अंतरराज्य परिषद का गठन किया जाएगा। अंतरराज्य, यदि कोई विवाद हो जाता है तो दो राज्यों के बीच में अंतरराज्य परिषद परिषद का गठन, ठीक है, अंतरराज्य परिषद का गठन। इसके बाद दो सौ बासठ है, दो सौ बासठ में आपका क्या है, दो सौ बासठ में अंतरराज्यीय नदी जल संबंधों को लेकर के न्यायाधिकरण, तो अंतरराज्यीय राज्यीय नदी विवाद को लेकर न्यायाधिकरण है, न्यायाधिकरण है, ठीक है। अंतरराज्यीय नदी विवाद न्यायाधिकरणों की बात की गई है यहां पर। क्या बात की गई है कि अंतर दो राज्यों के बीच में न्यायाधिकरणों के लिए की गई है, ठीक है। इसके बाद दो सौ तिरपन, दो सौ तिरपन आपका जो है अंतरराष्ट्रीय करारों को प्रभावी करने के लिए कानून बनाने की संसद की शक्ति है। अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय संधियां होती है ना बहुत सारी, ठीक है, इन संधियों को क्या किया जा सकता है, संसद कानून बना करके लागू करवा सकती है, ध्यान रखना। इसके बाद ये दो सौ उनचास, देखो दो सौ उनचास से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। राष्ट्रीय हित में यदि, देखिए राज्य सूची के विषय जो है ना आपके, राज्य सूची के विषय, इसमें केवल राज्य सूची के विषय पे केवल राज्य की विधानसभा ही कानून बनाती है, लेकिन कभी बात ऐसी हो जाए कि राष्ट्रीय हित की बात हो जाए, देश के हित की बात हो जाए, तो राज्यसभा के द्वारा क्या किया जा सकता है, राज्यसभा दो थर्ड, टू थर्ड की मेजोरिटी से एक संकल्प पारित करके संसद को कानून बनाने के लिए कह सकती है। तो दो सौ उनचास के तहत संसद जो है दो थर्ड मेजोरिटी से राज्य सूची के विषयों को संसद के लिए बना सकती है। यह दिमाग में बैठा के रखना है। हो जाएगा बात, समझ में आ जाएगी मेरी बात? तो नहीं समझ में आ रही, समझ में आ रही है, समझते तो बहुत हो। चलिए दो सौ तैतालीस, दो सौ तैतालीस का ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के बारे में बात की गई। दो सौ तैंतालीस बहुत बड़ा है, A B C D E F G ऐसे करके है, ठीक है। तो दो सौ तैंतालीस के आपका दो आपको ध्यान रखना है, दो यहां पर दो सौ तैंतालीस के और दो सौ, दो सौ तैंतालीस आई, दो सौ तैंतालीस के और दो सौ तैंतालीस आई, आई और के। आई में है राज्य वित्त आयोग, राज्य वित्त आयोग, और के में है आपका राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग। बताओ भाई, ये दो आपके आर्टिकल, इनको भी याद कर लेना, ठीक है। दो आर्टिकल आपको ये बता रहा हूं, राज्य निर्वाचन आयोग और राज्य, इसी को हिंदी में 243 आई को 243 हम क्या बोलते हैं, 243 झा, झा झंडा। और 243 के को क्या बोलते हैं, 243 के आपका है, ये आपका जो है जुड़ जाता है, 243 के है निर्वाचन के लिए, 243 टा, टा, तो ये भी ध्यान रखना है। आई आपका फाइनेंस कमीशन से जुड़ा हुआ है, के आपका जो है जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये दिमाग में डाल लेना, क्लियर है। चलो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। 243 हो गया आपका, 243 के बाद नेक्स्ट है 241। 241 में संघ राज्य क्षेत्रों के लिए उच्च न्यायालय की बात की गई है। संघ राज्य क्षेत्रों के लिए के लिए हाई कोर्ट, ठीक है, हाई कोर्ट होगा संघ राज्य क्षेत्र, जितने भी यूनियन टेरिटरी है उनके लिए हाई कोर्ट, दिल्ली का खुद का हाई कोर्ट है, ठीक है, बाकी कई सारे हाई कोर्ट से उनको जोड़ दिया गया है। नेक्स्ट ये याद कर लो, दो सौ उनतालीस ए ए या 243 काका भी बोलते हैं इसको, काका दो सौ उनतालीस कक्का, ये दिल्ली के लिए विशेष उपबंध है इसमें, दिल्ली के लिए विशेष उपबंध, विशेष उपबंध है इसमें, ठीक है। अब इनके लिए, इसके लिए एक संविधान संशोधन हुआ था, याद कर लो, उनहत्तरवां संविधान संशोधन, उनहत्तरवां संविधान संशोधन, रटते जाना देखो एक एक साथ में। दो सौ तैंतालीस ए ए आर्टिकल है, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है सारे मैं लिखवाता जा रहा हूं, करवाता जा रहा हूं, ठीक है। इसके बाद दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतीस, इसमें आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट जज हैं आपके, डीजे, डीजे जिला न्यायाधीश, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, की नियुक्ति, क्लियर है, स्पष्ट है। इसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट है आपका दो सौ तैंतालीस, दो सौ इकतीस, दो सौ इकतीस, दो सौ इकतीस में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय बनाया जा सकता है, एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना की जा सकती है, और ऐसा है दो या दो से अधिक से अधिक राज्यों के लिए, राज्यों के लिए एक ही हाई कोर्ट। जैसे हरियाणा पंजाब का जो है आपका अभी चंडीगढ़ ही है, ठीक है, और बहुत सारे हैं, गुवाहाटी हाई कोर्ट में कई सारे जुड़े हुए हैं, अब तो कई सारे बन गए, 25 हाई कोर्ट बन गए पूरे टोटल, ठीक है। 226 आपको पता है हाई कोर्ट की रिट निकालने की शक्ति है आपकी, हाई कोर्ट रिट निकाल सकता है आपके फंडामेंटल राइट एवं विधिक अधिकारों को लेकर के, मूलाधिकार, मूलाधिकार और सामान्य अधिकार, इन दोनों के लिए क्या हो सकती है, रिट जारी की जा सकती है 226 के तहत, 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट, 226 के तहत हाई कोर्ट, ठीक है। इसके बाद दो सौ उनतालीस, दो सौ उन्नीस माफ करेगा, दो सौ उनतालीस कक्का तो आपका दिल्ली है। 219 में ये हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की शपथ है, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों, राज्यपाल, हाई कोर्ट नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, शपथ राज्यपाल दिलाते हैं, ठीक है। हाई कोर्ट के न्यायाधीशों, कोलेजियम प्रणाली है दरअसल न्यायाधीशों की नियुक्ति को लेकर के, बस ये ध्यान रखना है। न्यायाधीशों की शपथ, न्यायाधीशों की शपथ, शपथ, ठीक है, 219, ठीक है। 219 के बाद है आपका 217, नियुक्ति है हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति, नियुक्ति, ठीक है। इसके बाद है 214, 214 है राज्य के लिए न्याय, हाई कोर्ट, हाई कोर्ट की स्थापना के बारे में बात है, किसी भी राज्य में हाई कोर्ट की स्थापना को लेकर चर्चा है, ठीक है। इसके बाद 213 राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है, अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ठीक है, राष्ट्रपति 123 के तहत और राज्यपाल 213 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है, ठीक है। यदि आपको पता है, इसके बाद यदि मतलब विधानसभा नहीं है सत्र में तो कर ही सकता है। 200 है और 201 है, दो आर्टिकल है, 201, ये दो आर्टिकल देख लेते हैं। देखो दोनों आर्टिकल क्या है आपके, राज्यपाल के द्वारा अनुमति देना, राज्यपाल, देखिए मान लीजिए राज्य, कोई भी विधेयक जो विधानसभा से पारित होता है वो राज्यपाल के पास जाता है, राज्यपाल या तो उसमें अनुमति दे सकता है या अनुमति को वो रोक सकता है और उसको राष्ट्रपति के लिए भेजा जा सकता है। तो राज्यपाल के द्वारा अनुमति देना या राष्ट्रपति के लिए आरक्षित रख लेना, राष्ट्रपति के लिए आरक्षित कर लेना, जो विधानसभा के कानून है। अब यहाँ पे देखो ये सब चीजें मैंने डिटेल से कहाँ बताई हैं, मास्टर वीडियो में, क्लास में, क्लास में तो बहुत डिटेल से ये चीजें पढ़ाई हैं मैंने, ठीक है। 201 में आपका क्या है, 201 में राष्ट्रपति के विचार के लिए जो आरक्षित विधेयक है उसका क्या होगा, तो ये राष्ट्रपति के लिए आरक्षित विधेयक को लेकर के प्रावधान कि राष्ट्रपति भी अनुमति दे सकते हैं, रोक सकते हैं, क्या कर सकते हैं, सब चीजें 201। ये तो दो आर्टिकल आपको ये याद करना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है 174। 174 में बोला गया है कि राज्यपाल के द्वारा राज्य विधानमंडल का समय समय पर सत्र बुलाने का, सत्रावसान करने का और विघटित करने का उपबंध है। मतलब सत्र बुलाया जा सकता है, सत्र बुलाना, विघटित करना विघटित प्लस सत्र बुलाना, विघटित करना और सत्रावसान, सत्रावसान, ठीक है, ध्यान रखना इसको। 174 के बाद आपका एक सौ उनहत्तर है, ये बहुत जरूरी है। विधान परिषद, टोटल छह राज्यों में विधान परिषद है इस समय, राज्यों में विधान परिषद है, परिषद है, बैकडोर एंट्री, ठीक है। तो इन राज्यों में एक सौ उनहत्तर के तहत विधान परिषद का सृजन प्लस उत्सादन, ठीक है। तो विधान परिषद का सृजन, उत्सादन, ये सारी चीजें आपकी कहां पर लिखी हुई हैं, एक, एक सौ उनहत्तर में, वन सिक्स नाइन में, ध्यान रखिएगा। इसके बाद एक सौ उनहत्तर के बाद है एक सौ पैंसठ, वन सिक्स फाइव, ये राज्य का महाधिवक्ता है, राज्य का महाधिवक्ता, महाधिवक्ता, राज्य का महाधिवक्ता, ठीक है, ध्यान रखिएगा, राज्य का महाधिवक्ता, ठीक है। इसके बाद एक सौ चौसठ में मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा, मुख्यमंत्री की नियुक्ति की नियुक्ति है, कौन करेगा, राज्यपाल करेगा। रटते जाओ साथ साथ, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा। इसके बाद एक सौ बासठ, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, राज्य की कार्यपालिका पालिका शक्ति का विस्तार, शक्ति का विस्तार, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, एक सौ बासठ। इसके बाद एक सौ इकसठ है आपका, one six one, one six one में क्या है, राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति है, राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति, क्षमा दान की शक्ति, राज्यपाल क्षमा कर सकता है, ठीक है, राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति राष्ट्रपति की आर्टिकल बहत्तर में है, उसको मैं अभी बाद में बताऊंगा। आर्टिकल 155 में राज्यपाल की नियुक्ति की बात है, राज्यपाल की नियुक्ति की बात है, ठीक है, कि राज्यपाल को नियुक्त किया जाएगा, आर्टिकल 155। आर्टिकल 148 में सीएजी है, कैग है आपका, क्या है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, सीएजी, कैग, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये क्या है आपका कैग, ये भी दिमाग में बैठा के रखिएगा। इसके बाद आर्टिकल 143, 143, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट से राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, परामर्श ले सकते हैं। तो राष्ट्रपति यदि सुप्रीम कोर्ट से परामर्श लेना चाहे तो उसके लिए 143 है आपका। 143 क्या है, सुप्रीम कोर्ट के, के द्वारा राष्ट्रपति की परामर्श करने की शक्ति है, ठीक है। इसके बाद 137 में सुप्रीम कोर्ट अपने किसी भी आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है, ठीक है, रिव्यू करने की शक्ति है, उसकी पावर है, अपने ही खुद के ऑर्डर को, आदेश को पुनरावलोकन, पुनरावलोकन करने की शक्ति है, ठीक है, खुद के आदेश का पुनरावलोकन किया जा सकता है। तो एक सौ सैंतीस के बाद है एक सौ उनतीस। एक सौ उनतीस कहता है सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय है। क्या है? कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। अब ये सब चीजें ऑनलाइन बैच में डिटेल से बताई हैं मैंने, ठीक है। ऑनलाइन बैच वालों को कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, उनको समझ में आ रहा होगा कि अभिलेख न्यायालय का मतलब होता है कि पहली बात, अपने जो भी सुप्रीम कोर्ट के लेख होते हैं सारे लिपिबद्ध होते हैं और यदि न्यायालय की अवमानना होती है तो उसको दंड देने का भी अधिकार होता है। आर्टिकल 124 में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन को लेकर के बात है। स्थापना और गठन, स्थापना प्लस गठन, नई दिल्ली में है सुप्रीम कोर्ट आपका, ठीक है। और कोलेजियम प्रणाली के तहत ही न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अभी हाल फिलहाल में यही प्रावधान है। 123 के अंतर्गत क्या है? राष्ट्रपति का अध्यादेश है। अध्यादेश किसके द्वारा जारी किया जाएगा? राष्ट्रपति के द्वारा। तो राष्ट्रपति का अध्यादेश कहां पे है? 123 में। राष्ट्रपति का अध्यादेश कहां पे? 123 में, ठीक है। इसके बाद 122 है। 122 में क्या दिया गया? 122 में कि न्यायालयों के द्वारा संसद की कार्रवाइयों की जांच नहीं की जाएगी। कोई भी न्यायालय, कोई भी न्यायालय संसद के कार्रवाइयों की जांच नहीं करेगा, ठीक है। अब यहीं पर ध्यान रखिएगा, इसी के लिए, इसी के साथ ही 121 में क्या जोड़ा गया है? 121 में लिखा गया है कि संसद में किसी भी न्यायाधीश के बारे में चर्चा नहीं की जाएगी। महाभियोग के दौरान तो की जाएगी, लेकिन महाभियोग नहीं यदि लगा हुआ है तो उससे पहले जो है संसद में कोई भी चर्चा नहीं होगी, उसके गुण दोष किसी के बारे में भी संसद में कोई भी चर्चा नहीं होगी न्यायाधीशों को लेकर के, ठीक है। 117 में वित्त विधेयक है, 117 में वित्त विधेयक है आपका, विधेयक है 117 वित्त विधेयक। आर्टिकल 112 बजट के बारे में चर्चा है, वार्षिक वित्तीय विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में चर्चा है यहां पर, वार्षिक वित्तीय विवरण। रटते जाओ फास्ट फास्ट, देखो कितने सारे करा दिए। 110 में आपका धन विधेयक की परिभाषा है, धन विधेयक की परिभाषा, धन विधेयक की परिभाषा। लोकसभा के पास पावर होती है धन विधेयक को लेकर के, राज्यसभा केवल 14 दिनों के लिए रोक सकती है। परिभाषा, ठीक है, ध्यान रखना है इस बात को। इसके बाद 109 में धन विधेयक के बारे में विशेष प्रक्रिया के बारे में बात है। 108 में संयुक्त संसदीय बैठक, संयुक्त संसदीय बैठक, संसदीय बैठक, इसके बारे में चर्चा है। ज्वाइंट सेशन के बारे में चर्चा है, संयुक्त संसदीय बैठक के बारे में चर्चा है, ठीक है। इसके बाद आपका 100 नंबर जो है, 100 नंबर, ये भी आपका क्या है, राष्ट्रपति लोकसभा का अध्यक्ष कर, क्या कर सकता है, अपना निर्णायक मत दे सकता है। लोकसभा का अध्यक्ष सभा का अध्यक्ष मत बराबर होने की दिशा में निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है। निर्णायक मत के बारे में चर्चा है यहाँ पर। निर्णायक मत कौन? लोकसभा का अध्यक्ष अपना निर्णायक मत का प्रयोग करेगा यदि टाई होता है मैटर तो। ठीक है, इसके बाद आर्टिकल पचासी, इसमें भी सत्र, सत्रावसान, सत्रावसान प्लस विघटन, विघटन, इन सब के बारे में चर्चा आर्टिकल 85 में है। आर्टिकल 84 में संसद सदस्यों के लिए अर्हता है, संसद के लिए अर्हता, संसद के लिए अर्हता, अर्हता, ये आपकी आर्टिकल चौरासी में दिया गया है। संसद सदस्यता के लिए अर्हता के बारे में बात की गई है। इसके बाद है 83, इसमें बात की गई है राज्यसभा क्या है आपका, एक स्थायी सदन रहेगा। राज्यसभा का स्थायी रहना, कभी विघटन नहीं होगा, स्थायी होना। सदस्यों का कार्यकाल फिक्स है छह वर्ष, हर दो वर्ष में एक तिहाई सदस्य आपके क्या होते रहेंगे, जो है आपके आ, आवाज आ रही है, सब कुछ समझ में आ रहा है, फास्ट फास्ट, ठीक है, बहुत तेजी से हम कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए इसके बाद इक्यासी में लोकसभा के बारे में बढ़ता है। लोकसभा की संरचना है, लोकसभा की संरचना की संरचना, लोकसभा की संरचना। इसके बाद आपका, इसके बाद है अस्सी, अस्सी में राज्यसभा की संरचना है, राज्यसभा की संरचना की संरचना। बताओ कोई दिक्कत हो, इतना तेजी से आप आर्टिकल कभी नहीं पढ़े होंगे। 79 में संसद के गठन के बारे में बात की गई है, संसद का गठन यहां पर बताया गया है, संसद के गठन की चर्चा है 79 पे। 76 पे भारत के महान्यायवादी के बारे में बात की गई है, भारत का महान्यायवादी, महान्यायवादी, भारत के महान्यायवादी के बारे में चर्चा है आर्टिकल 76 में, ठीक है। आर्टिकल 75 में मंत्रिमंडल के बारे में चर्चा है, ठीक है, किसके बारे में चर्चा है? आर्टिकल 75 में प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। 75 के बाद है 74, यहां पे मंत्रिपरिषद की राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, राष्ट्रपति को सहायता, सहायता, माफ करिएगा नहीं, ये 78 है आपका, 78 नंबर है, 78 नंबर पे प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, 78 नंबर पे प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। 78 पे है, 75 में जो चर्चा की गई है ना, 75 में चर्चा की गई है कि यहां पे प्रधानमंत्री की सलाह से मंत्रिपरिषद की नियुक्ति होगी, मंत्री परिषद की नियुक्ति, परिषद की नियुक्ति, यहां पे गड़बड़ मत करिएगा, की नियुक्ति ठीक है, तो प्रधानमंत्री के बारे में चर्चा आपकी 78 में है, 75 में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति है 75 में, और 74 में राष्ट्रपति को सहायता, सहायता एवं सलाह के लिए, सलाह के लिए, के लिए मंत्रिपरिषद का प्रावधान है, मंत्रिपरिषद का प्रावधान है। ठीक है, 74, 74 के बाद 73 है संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। इसके बाद 72 है राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति, राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति, क्षमादान की शक्ति है राष्ट्रपति की। ठीक है, राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति 72, 72 के बाद 66 नंबर ये उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से जुड़ा हुआ है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ साहब हैं अभी इस समय का निर्वाचन, निर्वाचन लोकसभा और राज्यसभा दोनों के द्वारा इसका एक निर्वाचक मंडल बनता है और अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली एकल समकोणीय मत पद्धति के द्वारा यह निर्वाचन प्रक्रिया संपन्न होती है। 61 नंबर राष्ट्रपति की शपथ के बारे में चर्चा है, नहीं 61 है राष्ट्रपति पर महाभियोग, राष्ट्रपति पर महाभियोग, महा संविधान का अतिक्रमण करने पर राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है, इंपीचमेंट किया जा सकता है। ठीक है, तो केवल संविधान में महाभियोग की प्रक्रिया 61 नंबर पर राष्ट्रपति को हटाने के लिए है। 60 नंबर पे शपथ है राष्ट्रपति की, शपथ, ठीक है, यहीं पर लिखी हुई है शपथ राष्ट्रपति की। इसके बाद है आपकी अंठावन नंबर पे राष्ट्रपति के पद के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, योग्यता के बारे में चर्चा की गई है। इसके बाद संतावन नंबर पे राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन के लिए भी पात्र होगा, पुनर्निर्वाचन भी हो सकता है राष्ट्रपति का, पुनर्निर्वाचन के लिए भी राष्ट्रपति पात्र होगा। इसके बाद है 55 नंबर निर्वाचन पद्धति के बारे में बात है, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, निर्वाचन पद्धति इसके बारे में चर्चा की गई है। ठीक है, 55 नंबर पे। इसके बाद है आपका 52 नंबर, 52 नंबर भी भारत के राष्ट्रपति के बारे में चर्चा है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ठीक है, भारत का राष्ट्रपति, ये चर्चा है 52 में, क्लियर है, स्पष्ट है। इसके बाद इक्यावन का है आपका, इक्यावन का आपका मौलिक कर्तव्य है, मौलिक कर्तव्य, कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटी आपका इक्यावन का। इक्यावन नंबर क्या है आपका, अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा, अंतरराष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि, ठीक है, इसको लेकर के आपका इक्यावन नंबर है। इक्यावन के बाद आपका पचास नंबर है। पचास नंबर आपका कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका पालिका का पृथक्करण, पृथक्करण, ठीक है, कार्यपालिका न्यायपालिका से अलग रहेगी, आर्टिकल 50 में लिखा हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना है। आर्टिकल 48 ए ये आपका पर्यावरण से जुड़ा हुआ है, पर्यावरण संरक्षण का काम है, सब डीपीएसपी पे आ गए हम लोग, डीपीएसपी पे आ गए, ठीक है। आर्टिकल 45, आर्टिकल 45 पे चर्चा की गई है, छह से कम आयु के बच्चों की बाल्यावस्था में देखभाल करना राज्य का कर्तव्य होगा। जीरो से छह वर्ष के बच्चों की देखभाल, के बच्चों की देखभाल, के बच्चों की देखभाल, ठीक है, ये ध्यान रखना है 45 पे। इसके बाद 44 नंबर पे एक समान नागरिक संहिता, एक समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में चर्चा की गई है। इसके बाद 43 नंबर है आपका, 43 नंबर सैतालीस, तैतालीस आपका इसमें है 43 बी में सहकारी समितियों का गठन, सहकारी समितियों का गठन, समितियों का गठन, गठन तैतालीस बी, तैतालीस बी के बाद 41 नंबर, कुछ दशाओं में शिक्षा, शिक्षा, लोक सहायता, लोक सहायता तथा काम का अधिकार, काम का अधिकार, ठीक है, जैसे प्रसूति जैसी कोई भी इच्छा, कुछ दशाओं में काम शिक्षा पाने का अधिकार, ठीक है। आर्टिकल 40 ग्राम पंचायत से जुड़ा हुआ है, ग्राम पंचायतों का गठन, ये सब राज्य का कर्तव्य है, हो भी गई हैं चीजें काफी सारी, कुछ पेंडिंग है आपका। इसके बाद आर्टिकल उनतालीस का समान न्याय निःशुल्क विधिक सहायता, उनतालीस ए आपका है समान न्याय, समान न्याय एवं निःशुल्क शुल्क विद्युत विधिक सहायता, ठीक है, विधिक सहायता, सहायता ध्यान रखना है। उनतालीस ए, उनतालीस ए के बाद है आपका उनतालीस, उनतालीस में क्या चर्चा की गई है, उनतालीस में है आपका राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व, राज्य द्वारा अनुसरणीय, अनुसरणीय कुछ नीति तत्व, कुछ नीति तत्व, नीति तत्व। उनतालीस के बाद नेक्स्ट है आपका बत्तीस। बत्तीस है आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों चारों का अधिकार, अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। आर्टिकल बत्तीस। आर्टिकल बत्तीस के बाद है आर्टिकल उनतीस। आर्टिकल उनतीस है आपका अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, फंडामेंटल राइट है आपका ये, ठीक है, ये भी आपका फंडामेंटल राइट है। मौलिक अधिकार पे आ गए हैं, संरक्षण। आर्टिकल उनतालीस, उनतीस के बाद है आर्टिकल पच्चीस, ये आपका धार्मिक स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? अंतःकरण और धर्म को अबाध रूप से मानने की स्वतंत्रता, यानी धार्मिक स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, ठीक है। आर्टिकल चौबीस, आर्टिकल चौबीस आपका कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, नियोजन का प्रतिषेध, ठीक है। आर्टिकल चौबीस के बाद है आपका आर्टिकल तेईस, मानव दुर्व्यापार और बलात्श्रम पर जो है बैन किया गया है। मानव का दुर्व्यापार नहीं हो सकता, दुर्व्यापार पार नहीं हो सकता। मानव दुर्व्यापार और बलात्श्रम पे क्या है? प्रतिषेध है। बाईस नंबर, गिरफ्तारी और निवारक निरोध के बारे में बात की गई है। गिरफ्तारी एंड निवारक निरोध, निरोध, ठीक है। यहाँ पे बात की गई गिरफ्तारी मतलब 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने ले जाना पड़ेगा। यदि निवारक निरोध अधिनियम के तहत है तो तीन माह के लिए, तीन माह तक कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। 24 घंटे के अंदर पुलिस जो है मजिस्ट्रेट के सामने गिरफ्तारी के बाद ले जाएगी हर हालत में, ठीक है। इसके बाद है आर्टिकल 21 का, यह आपका शिक्षा का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार छियालीसवें संविधान संशोधन से जुड़ा था ये। छह से चौदह वर्ष आके बच्चों के लिए है, छह से चौदह आयु वर्ष के बच्चों के लिए। सभी लोग लिख रहे हैं ना आराम से, कोई दिक्कत तो नहीं है? हाँ देखिए बहुत बढ़िया, फास्ट फास्ट करते जाए, फास्ट फास्ट बेटा। आर्टिकल 22 जो है ना गिरफ्तारी और निवारक निरोध से जुड़ा हुआ है आपका, ठीक है। इसके बाद आर्टिकल 21 प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, ये सब फंडामेंटल राइट है, स्वतंत्रता, ठीक है। आर्टिकल 20 आपका अपराधों के दोष सिद्ध के संबंध में प्रावधान है, अपराधों के दोष सिद्ध के संबंध में अधिकार, के संबंध में अधिकार, अधिकार, दोष सिद्ध के संबंध में अधिकार। आर्टिकल 20 के बाद है आपका आर्टिकल 19, यह है आपका वाक स्वतंत्रता, वाक स्वतंत्रता, बोलने की आजादी है आपकी, बोलने की आजादी से जुड़े हुए आबादियों के बारे में। अठारह, आर्टिकल 18 में समानता के अधिकार जुड़ा हुआ है, उपाधियों का अंत, उपाधियों का अंत, का अंत, उपाधियों का अंत है, ठीक है। आर्टिकल सत्ता आपका अस्पृश्यता को उन खत्म कर दिया गया, अस्पृश्यता से जुड़ा हुआ है, स्पृश्यता, ठीक है, अस्पृश्यता को खत्म कर दिया गया आपका। आर्टिकल 16 लोक नियोजन में अवसर की समता, ठीक है, लोक नियोजन में अवसर की समता एवं आरक्षण के बारे में भी यहां पर जोड़ा गया है, नियोजन में अवसर की समता, समता, ठीक है। 16 के बाद आपका आर्टिकल 15 है। आर्टिकल 15 में धर्म, जाति, मूल वंश, भाषा, लिंग, इसके आधार पे कोई भेदभाव नहीं होगा, भेदभाव नहीं होगा, भेदभाव नहीं, इनके आधार पे, इन पांच आधारों पे कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 14 आप जानते हैं, विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, विधि के समक्ष, समक्ष समता का अधिकार है, समता, बराबरी, ये आपका आर्टिकल 14 है, ठीक है। और इसके बाद आपका आर्टिकल 5 है नागरिकता, 5 से 11 तक आपका नागरिकता है। आर्टिकल 12 में राज्य की परिभाषा है, राज्य की परिभाषा आर्टिकल 12 में परिभाषा, ठीक है। और आर्टिकल 13 जो आपका है वो अल्पीकरण से जुड़ा हुआ है, ठीक है। पृथक्करण का सिद्धांत, आच्छादन का सिद्धांत, न्यायिक पुनरावलोकन, ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। यदि कोई भी कानून बनाया गया जो कि फंडामेंटल राइट को खत्म करता है, उत-, वो कानून उतना ही खत्म हो जाएगा या पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा, तो आर्टिकल 13 में है। 5 आपका नागरिकता, 5 से 11 तक नागरिकता के बारे में है, संविधान के प्रारंभ पे नागरिक-, नागरिकता। 3 आपका भारत में राज्यों का बनना, भारत में राज्यों का विभाजन, विभाजन, नए राज्य बनना, नाम परिवर्तित होना, कुछ भी होना, ये सब कुछ संसद के पास पावर है, संसद करेगी इसका काम, ठीक है। नए राज्यों का बनना, राज्यों का विभाजन, दो राज्यों को एक करना, वर्तमान राज्यों की सीमा में परिवर्तन करना, नाम में परिवर्तन करना। दो आपका राज्यों का प्रवेश, राज्यों का कोई जो भारत संघ का हिस्सा नहीं है ऐसा कोई राज्य यदि भारत में जुड़ना चाहता है तो आर्टिकल 2। और आर्टिकल 1 में आपका संघ का नाम है, संघ का नाम और क्षेत्र।
एवं राज्य क्षेत्र। ये आपके आर्टिकल हैं सारे के सारे, रट गए। ये सारे आर्टिकल हो गए आपके, जितने आर्टिकल होने चाहिए थे, जो आर्टिकल पूछे जाते हैं वो सारे आर्टिकल यहाँ पे कवर कर लिए हमने। क्या चाहते हो? इससे आसान तरीका नहीं, इतना फास्ट नहीं कर पाओगे कभी भी। यही एक ही जगह है आपकी Azad IAS academy, Azad group संस्थान, जो आपका करा सकता है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं अनुसूचियों की। थोड़ा सा बारह अनुसूची भी एक सांस में देख लेते हैं। बारह अनुसूची एक सांस में। पहली अनुसूची आपकी, पहली अनुसूची में भारत के राज्यों के बारे में, राज्य और उनका क्षेत्र, राज्य और क्षेत्र, 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरीज, उनके बारे में पहली अनुसूची में चर्चा है। दूसरी अनुसूची एक एक शब्द में लिखूंगा। दूसरी अनुसूची में वेतन पेंशन के बारे में बात है, वेतन पेंशन जो कि भारत की संचित निधि पे आपकी भारित है, संचित निधि पे भारित है। ठीक है, आपकी अनुसूची तीन, बारह अनुसूचियां हैं। तीसरी अनुसूची में आपकी शपथ है, ठीक है, शपथ है आपकी, यहाँ पे शपथ का प्रावधान किया गया है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों का आवंटन है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों का आवंटन, राज्यसभा की सीटों का आवंटन का आवंटन, ठीक है। पांचवी अनुसूची में एससी एंड एसटी के लिए विशेष प्रावधान प्रशासन के लिए, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति प्रशासन के लिए, प्रशासन, प्रशासन के लिए विशेष उपबंध, ठीक है। तो अनुसूचित जनजाति से जुड़े हुए जितने भी क्षेत्र हैं उन सभी के लिए विशेष उपबंध है आपका। छठवीं अनुसूची, इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, एएमटीएम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में जो अनुसूचित क्षेत्र हैं वहां पर प्रशासन के लिए है आपका जनजातीय प्रशासन, जनजातीय प्रशासन विशेष उपबंध, ठीक है। सातवीं अनुसूची, शक्तियों का विभाजन, शक्तियों का विभाजन, विभाजन यहां पर लिखा हुआ है, ये आपकी संघ सूची है, समवर्ती सूची और राज्य सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची आपकी राज्य सूची। ये शक्तियों का विभाजन सात में है। आठ में भाषाएं हैं आपकी, टोटल अभी बाईस भाषाएं हैं आपकी यहाँ पर। नौ आपका भूमि सुधार से जुड़ा हुआ है, भूमि सुधार पहले संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया आपका ये, ठीक है, भूमि सुधार से संबंधित है, भूमि सुधार। दसवां आपका एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल अधिनियम, दल बदल अधिनियम से जुड़ा हुआ है आपका अधिनियम, ठीक है। और दस के बाद ग्यारह आपका ग्राम पंचायत है, ग्राम पंचायत है। टोटल उनतीस विषय हैं इसमें तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत। बारहवीं आपकी नगरीय निकाय से जुड़ी हुई है, नगरीय निकाय, इसमें टोटल आपके 18 विषय हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। टोटल 12 अनुसूचियां हैं आपकी, टोटल कितनी है? 12 अनुसूची। और ये आपके संविधान के सारे अनुच्छेद हो गए, अनुसूचियां हो गई। अब थोड़ा सा फास्ट फास्ट संविधान संशोधन भी देख लेते हैं, मेन में देखेंगे संशोधन। इतना समझ में आया क्या बताओ? रिवीजन हुआ? ऐसे ही रिवीजन होता है, देखो इसी तरीके से हमें फास्ट ही करना होगा तभी काम बन पाएगा। क्या बोलते हैं, समझ में आ रहा है सारा कुछ? ठीक है, बहुत फास्ट रिवीजन हमने किया है, बहुत फास्ट रिवीजन किया है। देखिए 105 संविधान संशोधन हो चुके हैं टोटल। 105वें संविधान संशोधन में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए सूची तैयार करने के लिए केंद्र सरकार, जो केंद्र यहां पे संविधान को लेकर के शक्ति प्रदान की गई और स्पष्ट की गई है चीजें, ठीक है। तो ये आपकी जो है जो पिछड़े वर्ग हैं, ठीक है, इसके तहत सामाजिक और शैक्षणिक तौर पे जो पिछड़े पिछड़े हैं राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को अनुमति दी गई है। क्या दी गई है? अनुमति। इसमें ओबीसी वर्ग के, ये ओबीसी वर्ग को चिन्हित करने के लिए, चिन्हित करने के लिए, चिन्हित करने के लिए ओबीसी वर्ग को चिन्हित करने के लिए राज्य एंड यूटी को क्या किया गया है? पावर दी गई है। क्योंकि 102वां संविधान संशोधन जो हुआ था ना, उसके तहत जो है एक आयोग बना दिया गया था, पिछड़ा वर्ग आयोग। तो यहां पे अब स्पष्ट किया गया है कि संविधान में संशोधन किया गया है और केंद्र शासित प्रदेशों को जो है सामाजिक और शैक्षणिक तौर पे पिछड़े वर्गों की अपनी सूची तैयार कर लेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये 2021 में हुआ था 105वां। चलिए 105वां ये था, तो 104 क्या था? 104 संविधान संशोधन में आपका क्या हुआ था? ये आपका एंग्लो इंडियंस जो है आपकी एंग्लो इंडियंस के जो है उसको हटा दिया गया था पहले तो आरक्षण को। आर्टिकल 131 और 133 को खत्म कर दिया गया, ठीक है, एंग्लो इंडियन का आरक्षण खत्म। साथ में जो रिजर्वेशन है अनुसूचित जाति और जनजातियों को, इनको बढ़ा दिया गया 25 जनवरी 2030 तक। 25 जनवरी 2030 तक आरक्षण बढ़ा दिया गया आपका, आरक्षण की अवधि बढ़ा दी गई, ठीक है, आरक्षण की अवधि बढ़ा दी गई आर्टिकल 104 के तहत, ठीक है, और संविधान संशोधन 104 के तहत। 103 के तहत आपको ध्यान रखना है, 103वां संविधान संशोधन जो आपका है, इसमें इकोनॉमिक आधार पे जो weaker section, economic weaker section है, उसको 10% रिजर्वेशन दिया गया। ईडब्ल्यूएस से जुड़ा हुआ है आपका ये। ईडब्ल्यूएस के लिए क्या किया गया, 10% रिजर्वेशन, ठीक है, ध्यान रखना है इस बात को, ठीक है। 102वां संविधान संशोधन, ये राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति करता है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, आर्टिकल 338 बी आपका, ये आपका क्या है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में चर्चा है, ठीक है। इसके बाद 101वां जीएसटी से जुड़ा हुआ है, जीएसटी और जीएसटी परिषद 100। इसके बाद सौवें नंबर का land border agreement, Bharat Bangladesh के बीच में भूमि समझौता, ठीक है, भारत बांग्लादेश के बीच में भूमि समझौता, बांग्लादेश भूमि समझौता, भूमि समझौता, ठीक है। ये लास्ट के छह आपको याद रहना चाहिए, इनसे क्वेश्चन पूछता है। देखो इसके बाद संतावनवां संविधान संशोधन, ये आपका है कोऑपरेटिव सोसाइटी से, सहकारी समिति, इससे भी क्वेश्चन पूछता है, सहकारी समितियों से जुड़ा हुआ है, ठीक है, सहकारी समितियों से जुड़ा हुआ है आपका ये, ठीक है, क्लियर है। इसके बाद जो है नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगला है आपका छियासीवां संविधान संशोधन, छियासीवां, ये आपका शिक्षा के अधिकार से जुड़ा हुआ है, आर्टिकल 21 है शिक्षा के अधिकार, 21 ए नया फंडामेंटल राइट जोड़ा गया, इसके तहत शिक्षा का अधिकार दिया गया सभी को। चौहत्तरवां संविधान संशोधन, ये नगरीय निकायों में, नगरीय स्थानीय स्वशासन से जुड़ा हुआ है, नगरीय निकायों में, नगरीय स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन से जुड़ा हुआ है आपका। तिहत्तरवां आपका ग्रामीण, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन से जुड़ा हुआ है आपका, ठीक है, नगरीय और ग्रामीण स्थानीय स्वशासन से जुड़ा हुआ है आपका, ध्यान रखना इस बात को, क्लियर है, स्पष्ट है। इसके बाद आपका उनहत्तरवां मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका ये, इसमें दिल्ली को केंद्र शासित राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली घोषित किया गया। आर्टिकल तीन सौ वो दो सौ उनतालीस कक्का, आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए ए, ठीक है, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में, दिल्ली आपकी बनाई गई एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन, ठीक है, और यहां पर एक मुख्यमंत्री बना दिया गया, प्लस विधानसभा बना दी गई सत्तर सदस्यीय विधानसभा, ठीक है, सत्तर सदस्यीय विधानसभा बना दी गई, ठीक है। उनहत्तरवां संविधान संशोधन क्लियर है, स्पष्ट है। इसके बाद इकसठवां संविधान संशोधन, इकसठवें संविधान संशोधन के तहत पहले मतदाताओं की, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इकसठवां संविधान संशोधन के तहत क्या किया जा सकता है, इकसठवें संविधान 21 साल की उम्र को घटा करके 18 साल कर दिया गया, उम्र कम कर दी गई, 21 साल को घटा करके 18 वर्ष कर दी गई, ठीक है। इसके बाद बावनवां संविधान संशोधन, बावनवां संविधान संशोधन, इसमें दसवीं अनुसूची जोड़ी गई, एंटी डिफेक्शन लॉ, दसवीं अनुसूची जोड़ी गई, दल बदल अधिनियम से जुड़ी हुई आपकी दसवीं अनुसूची जोड़ी गई। चवालीसवें संविधान संशोधन, चवालीसवें संविधान संशोधन में बयालीसवें संविधान संशोधन से जुड़ी हुई बहुत सारी ऐसी चीजें को हटाया गया, ठीक है, और संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, संपत्ति के अधिकार को सामान्य अधिकार बना दिया गया, फंडामेंटल राइट हटा करके इसको 300 ए में रख दिया गया। 300 ए के तहत विधि के प्राधिकार के बिना आपको आपकी संपत्ति के अधिकार से नहीं हटाया जाएगा। साथ ही जो है सशस्त्र विद्रोह, आंतरिक आपात का आपातकाल, अब आंतरिक आपातकाल पहले लिखा था, ठीक है, अब उसको हटा करके आंतरिक आपातकाल की जगह सशस्त्र विद्रोह रख दिया गया, सशस्त्र विद्रोह शब्द यूज किया गया, ठीक है। बिना कैबिनेट की परमिशन के राष्ट्रपति आपातकाल नहीं लगा सकते हैं, ऐसा भी प्रावधान किया गया। बयालीसवां संविधान संशोधन, इसे लघु संविधान कहते हैं, लघु संविधान कहते हैं बयालीसवें संविधान संशोधन को। क्यों? बहुत कुछ जोड़ा गया। प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए आपके, समाजवादी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, निरपेक्ष और अखंडता, तीन शब्द आपके जोड़े गए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और साथ में आपका फोर ए मौलिक कर्तव्य जोड़े गए, मौलिक कर्तव्य, राज, आपके हाँ सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी पावर कम कर दी गई, ठीक है, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ को बहुत प्रभावी बना दिया गया, ऐसे करके बहुत सारे आर्टिकल, इसीलिए इसको लघु संविधान भी कहा जाता है, ठीक है, क्लियर है। छत्तीसवां संविधान संशोधन, सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा, सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा, सिक्किम भारत में मिल गया ना, पूर्ण राज्य का दर्जा, 1975 की बात है अब की है, ठीक है। इससे पहले पैंतीसवें के तहत सह राज्य का दर्जा मिला था, लेकिन छत्तीसवें में पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। इकतीसवें संविधान संशोधन के तहत, इकतीसवें संविधान संशोधन के तहत पहले लोकसभा की सीटें तीन पांच सौ पच्चीस थी, इनको बढ़ा दिया गया, इनको कर दिया गया 545। अभी 2026 में फिर बढ़ जाएंगे आपकी लगभग लगभग, ठीक है। तो 545 सीटों की बात हो गई आपकी, क्लियर है, स्पष्ट है सभी को। इसके बाद आगे चलते हैं बारहवां संविधान संशोधन। बारहवें संविधान संशोधन के तहत गोवा दमन द्वीप को भारतीय संघ में मिलाया गया, गोवा दमन को भारतीय संघ में मिलाया गया, भारतीय संघ, ठीक है, इसमें मिलाया गया। इसके बाद नेक्स्ट आपका सातवां संविधान संशोधन, ये राज्य पुनर्गठन अधिनियम से जुड़ा हुआ है, राज्य पुनर्गठन, पुनर्गठन अधिनियम, अधिनियम से जुड़ा हुआ। किससे? राज्य पुनर्गठन अधिनियम से जुड़ा हुआ सातवां। इसके बाद आपका जो है पहला संविधान संशोधन भूमि सुधार अधिनियम इसी से जोड़ा गया पहला, ये उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। इसी से आपका नवी अनुसूची जोड़ी गई, नवी अनुसूची, ठीक है। और ये आपका इसी से भूमि सुधार से जुड़े हुए कानूनों को लेकर के इसमें जोड़ा गया। ये आपके सारे संविधान संशोधन हो गए। बताओ भाई, लंबी यात्रा हो गई आपकी, सारी अनुसूची, सारे संविधान संशोधन हो गए, सारी अनुसूचियां हो गई, सारे संविधान संशोधन हो गए और सारे अनुच्छेद हो गए। कंप्लीट हो गया आपका रिवीजन, ठीक है, कंप्लीट हो गया आपका रिवीजन। क्लियर है सभी का? बहुत फास्ट और रैपिड कराया है, बाकी इंटायर वीडियो में आपको सारा, सारा कुछ मिलेगा। तो ये आपके पॉलिटी के महारिवीजन से जुड़ी हुई विषय वस्तु थी। आप इसको एक बार दो बार रिवाइज करो, सारे आर्टिकल याद हो जाएंगे, सारी चीजें आपको हो जाएंगी। क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया।